पूरी दुनिया एक तरफ कोरोना वाइरस के कारण जो समस्या पादा हुई है जिंद्गियां बचाने के लिए दुनिया जंग लड़ रही है ऐसी संकट की घड़ी में हिंदुस्तान की भी केंद्र सरकार हो या राजय सरकारे हो सभी डिपार्टमेंट और एक प्रकार से सभी नागरीक यह कोरोना वाइरस की लड़ाई में पिछले दो धाई महीने से लगे हुए है ऐसे समाई है साइकलोन का इतना बड़ा संकीर और वो भी सूपर साइकलोन बहुती चिंता का विशे था बंगाल जाते जाते वो भुड़ीशा को भी कितना नुक्सान कर पाएगा यह हमेशा चिंता का विशे बना रहा लेकिन जिस प्रकार से यहां पर व्यवस्ताएं इंस्ट्रिश्लाइज हुई है गाउं तक नागरीकों को क्या करना है ऐसे करके समय कि इसकी भली भाती जानकारी होने के कारण यहां जीवन बचाने में कि बहुत बड़ी सफलता मिली है और इसके लिए उडिशा के नागरीक उडिशा का प्रसासन और उडिशा के मुख्यमंत्री सिमान नविन बाबु उनकी पूरी टीम अभिनंदन के अधिकारी है लेकिन जब इतनी बड़ी प्रकूर्टी आपदा आती है तब संपत्ति का नुक्सान तो होता ही है पच्चिम मंगाल की तुलना में उडिशा में उत्रा नुक्सान नहीं हुआ है लेकिन जाते जाते भी पूंच पटक करके तो जाता ही है इसे प्रकार का संकट और इसलिए हाउसिंग में अग्रिकल्चर में पावर में कम्मुनिकेशन में इंफा सक्कर में जो नुक्सान हुआ है तो मैंने आज पूरा डीटेल रिव्यू लिया है राज्य सरकार ने भी ववस्ता की तरफ से बहुत भी जल्द उसका अकलन करके रिपोर्ट वारत सरकार को मेलेगी वारत सरकार की टीम भी तत्काल यहां पहुचेगी और पूरी परिस्तित्य का रिव्यू करकर के लंबे समय के लिए रिलीफ हो रिश्टोर करने की बात हो रिएपेटिशन की बात हो इन सारी चीजों को प्राथ्विक्ता देते हुए काम आगे बढ़ाये जाएगा लेकिन तत्काल आवश्चक्ता को ध्यान रखते हुए भारत सरकार के तरफ से पांसो करोड रुपिया एडवांस ववस्था के रुप में देने का हमने निर्णे किया है और बाकी आवश्चक्ता हैं एक बार कंप्लीट सर्वे होने के बाद रियेविलेटेशन की पूरी योजना बनने के बाद भारत सरकार भी कंदे से कंदा मिला करके ओरिशा के विका झाल झाल झाल